मित्रों अक्टूबर के महीने में आप लोगों के जीवन में ये तीन बड़ी घटनाएं घटित होने बाली है मनुस्य के जीवन में दुख और सुख आती जाती रहती है मनुस्य को कभी बहुत सारे सुखों के प्राप्ति होती है तो कभी कई सारे दुखों और तकलिफों का सामना करना पड़ता है ऐसे में अक्टूबर के महीने में आप लोगों के जीवन में ये तीन बड़ी घटनाएं घटित होने वाली है मत्रों आप लोगों से अनुरोध हैं कि अगर आप अकेले हैं और एकांत में हैं तब ही इस वीडियो को पूरा देखें अन्नथा आप इस वीडियो को यहीं पे स्कीप कर सकते हैं क्योंकि इस वीडियो में बताई जाने वाली सारी के सारी बातें गुप्त और रहस्यमई रहेगी जो सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना सुनना और समझना चाहिए क्योंकि अक्टूबर का महीना आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव लाने वाला है इस महीने ग्रहों के कुछ ऐसे इस्तिया बनेंगी जो आपके जीवन में धन दौलत, ऐसो अराम, धन समपता के प्राप्ति करवाएंगी परिवार वाले घर वाले और समाज वाले आपके इज़त करणे वाले हैं इसी के साथ इस वीडियो में हम आपको ऑक्टूबर महीने के महरासी फल की बारे में बताने वाले हैं आपको बताएंगे आपका लव लाइफ कैसा रहेगा, स्वास्त कैसा रहेगा, करियर कैसा रहेगा, बिजनस बैपार कैसा रहेगा, धन की इस्तितियां कैसे रहेगी, बैपार की इस्तितियां कैसे रहेगी और अक्टूबर महीने का वो कौन से तारिक है जो आप के लिए सब से सुब और सब से लखी रहेगा कौन से छेत्रों में कारी करते समय आपको सावधान सतर को समल कर रहने की जरूरत रहेंगी मित्रों आपको बताएंगे बैपार करियर उनसे रूड़े बहुत सारे ऐसे फ़हलों के बारे में जो कि आपके आने वाले दिनों को बहतर बनाने में काफी लावकार इसावित होंगे मित्रों उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनलन को सस्क्राइब और वस्से कर लें ताकि वो जाना रासिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सके मित्रों ओक्टूबर का महीना यह आपकी किस्मत आपका साथ देनी वाली है जिसकी वज़े से जटल से जटल समस्याओं का समाधान भी इस महीने आपको मिलेगा परियोजनाएं जो रुरकी हुई थी जो प्रोजेक्ट रुके हुए थी वो भी अब गती पकड़ने वाले हैं कारिश्यतर में काफी तरक्की और काफी उन्नती होने वाली है एक लंबे समय से प्रतिक्षिय यात्रा भी सफल होगी अगर आप बहुत लंबे समय से किसी टू परियोजनाएं आपके लिए काफी सुब रहेगा वैविसाई अपने वैविसाई च्चित्र में ख्याति प्राप्त कर सकते हैं बैपार वैविसाई विस्तार करने के लिए यह महीना बहदी उपयोगी और काफी लापकारी रहेगा आर्थी गूरूप से देखा जाए तो य परियोजनाएं आपके लिए और आपके प्रिवार की आर्थिक इस्तितियों में वदलाव के लिए बहुत अच्छी उमीदे लेकर आने वाला है बत्रों वित्य और संपत्ति से सम्दित मामलों में आपको किसी बड़े और बहत्रिन व्यक्ति से सलाह भी प्राप्त होने वा इस महीने आपको अपने अपरत्यासित दो खर्चे हैं वो आपको कंट्रोल करने होंगे वेफजूल के खर्चे आपको कंट्रोल करने होंगे नहीं तो ये खर्चे आपके आपके जीवन में परिसानिक उत्मन न कर सकते हैं या फिर आपको आर्थिक तंग्यों का सामना भी क सुधारने का मौका मिलेगा इस मौके को आप जाने ना दे जिन पर्टिरोधी जिन आपके जो जिन लोगों से वैवसाइक टर्म में आपके सम्मंद अच्छे नहीं थे उन समंदों को भी बहत्रिन करने के लिए यह समय काफी उल्चित रहने वाला है आपको इस महीने कोई सु बेहदी उप्योगी रहेगा जड़ल समस्याओं का समधान भी आपको इस महीने स्वतही फ्राप्त होने वाला है बैविसाइक रूप से यह महीना काफी अच्छा रहेगा नोकरी पेसे वाले जात्कों को कोई सुबसमाचार के फ्राप्त होंगी यह सुबसमाचार आपको आ सकरात्मक रूप से परसुत करपाने में सफल होगे सकरात्मक रूप से दूसरों को अपने विचारों को समधाने में अपने आपको समधाने में काफी सफल रहोगे परिक्षा या पर्ट्योगिता के माद्यम से नोकरी के तलास करने वालों को या फिर खुद का अपना यह खतार में थे, वह इंतिजार आपको आपके लक्षे तक ले जाएगा और कारिशत्र में काफी बड़ा सुधार होगा, आपके आर्थिक इस्तितियां और निजी जीवन भी सुधरने वाली हैं, मत्रो बेरुजगारों को रोजगार की फ्राप्ति इस महीने होने वाला है, आप अपने खुद के वैवसाई वैपार का भी विस्तार करने के लिए योजनाओ को बना सुकोगे, आप अपने समर्पन और कड़ी महनत से दूसरों से आगे रहोगे, और यही महनत और यही कड़ी समर्पन आपको आपके जीवन में बड़ा उमीद जगाने बाला है, पार आपको आपके कारिशेत्र में थोड़ी सी बाधायें और कारे में देरी का सामना करना पड़ सकता है, परन्तु पारिवारिक से योग और आर्थी ग्रूप से आप इन सभी कटनायों को और बाधाओं को दूर करके जीवन में अपने लक्ष को प्राप्त करपाने में बेहत् आपको शतर कर रहना होगा, अपने स्वास्त को लेकर लापरवाही करने से बचने का प्रियास करना होगा, क्योंकि बदलता हुआ मोसम आपकी लापरवाही की वज़े से आपको मुस्किलों में डाल सकता है, इसलिए आपको आपके स्वास्त का विसेश ध्यान रखना होगा मित्रों आपको बताना चाहेंगे कि आगे की जानकारियां जो भी बताने जा रहा हैं वो बहुती गुप्त और काफी रहस्तुमई रहेगी इसलिए आप लोगों से अनुरोध हैं कि अगर आप अकेले हैं और एकांत में हैं तब ही आगे की जानकारियों को जाने, समझे और इन जानकारियों को आप किसी के साथ पी साधा न करें इसे आप अपने जीवन में सही तरीके से यूज करने की अवस्य कोसद करें बत्रों, भगवान स्रीहरी विस्नुजी की क्रिपा के साथ सा धनकी देवी माता लक्ष्मी की क्रिपा आपको इस महीने प्राप्त होने वाली हैं जिसकी वज़ा से आपको एक ऐसे मनुस्य का सही योग मिलेगा जो आपको सही दिसा दिखाने वाला है सही कारिशेत्र में आपको योगदान करने में आपके सहाता करेगा कठन पस्रेंट हैंके जो आपके पारी दिद्र करेगा सही रहा पर ले जाने में आपका सही करेगा आपको प्रिवार के सदस्यों का पूरा सयोग और सिनह की फ्राप्ति होने वाली हैं प्रेम समंदवी यथावत रहेंगे और आप अपने जीवन सैली में कुछ छोटे छोटे वदलावों को करके आप अधिक सफलता को प्राप्त कर सकोगे, सगरात्मक महसूस करणे वाले हैं वैविसाइक रूप से आप प्रगती करेंगे, उन्नति करेंगे, प्रेतन सिल रहेंगे आप अपने कार्यों के लिए कारस्तेल पर बहुत परसंशा के पातर बने रहेंगे क्योंकि आप अपने कारे को इस तरीके से करोगे जिसे कि सब लोग आपके मूरीद बनेंगे सब लोग आपके परसंसा करेंगे सब लोग आपके कारे करने की जो विसेशता है उसके बारे में आपकी बड़ाई करने वाले हैं आप बेसे कुछ लोग नए समंद, नए साध्यदारी या नए कारिश्यत्र बेपरवेस कर सकते हैं, जो आप लोगों को सफलता दिलवाने में शफल रहेंगे, कारिश्यत्र में भी काफी उन्नती होने वाली हैं, परतिजंदू आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं, जो लोग आपके दुसमन, जो लोग आपके परतिरोधी हैं, जो लोग आपके कंपिटेटर हैं, उन्नों लोगों से भी आपको कोई खत्रा इस महीने नहीं दिख रहा है, वो लोग आपके साथ गहरा समंद बनाएंगे, वो लोगों के साथ आपके समंद भी पहले से काफी दिया जा सकता है अगर आप भूमी की खरीद करना चाते हैं जमीन की खरीदारी करना चाते हैं ये जमीन की बिखरी करना चाते हैं इन दोनों कारे के लिए जमहीना अत्यंत सुब रहेगा अत्यंत लाबकारी रहेगा तो मित्रों इन दोनों के लिए आप अपने आपको सहज मह और विवाफ आपका जल्दी ही तै होने बाला है पारिवारि जीवन भी आपका सुप रहेगा बच्चे भी बहुत जादा सिक्षा के शत्र में भहती जादा अच्छा उन्नति करने बाले हैं जिन लोगों का विवाफ हो चुका है उन लोगों को जीवनसाथी का सयोग प्राब्टोफो holdने वाला है लेकिन स्वास्त पर ध्यान देने की आवस्थ चता रहेंगी क्योंकि आप छोडी मोडी बिमारियों का सामना कर सकते हैं और आपको आपके जीवन में सावधानी से अपने बिमारियों का डट का सामना अच्छा रहने वाला है भगवान स्री सनीदेव जी की क्रिपा से भी आप किसी नई पुर्योजनाओं की सुरुआद कर सकते हैं जो आपको वीतिलाप की प्राप्ति करवाने का प्रबल संकेत दिखा रहा है मित्रों आपने सौक सौरत को विक्सित कर सकोगे अपने सौक को पूरा करने के लिए भी यह समय काफी रहतादा सुब रहनी वाला है भविस्य में यह आपके लिए अतनते ही लापदायक और काफी सुन्दर सावित होगा प्रिवार में कोई सुबकारिस संपन्न होनी वाला है जिसे आपको बड़ी परसंता मिलेगी मित्रों आपका दिन बहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जयम आता दी अवस्यलिक हैं आपका दिन सुबहों मंगल कारी हो जयम आविंदु वासनी